गुड इवनिंग बेटा, कैसे हैं आप सभी लोग? जल्दी से कमेंट करके बताइए। आप जैसे ही जानते हैं कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है, ओके, तो <clears throat> सभी लोग पढ़ने के लिए उपस्थित हो जाएंगे और बहुत प्यार से पढ़ेंगे। आज पढ़ने वाले हैं एक नया टॉपिक, एक नया पार्ट, दूसरा जंतु का वर्गीकरण का हम लोग तीसरा टॉपिक पढ़ने वाले हैं। इसमें क्या क्या है उसको सारी बात करेंगे और क्लास को आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं बेटा, सभी को गुड इवनिंग। ओके चलिए, हाँ जी खुशी गुड इवनिंग बेटा, भूमिका हेलो सर जी, और सभी लोग जी जी सभी को ईद मुबारक। ईद है क्या बेटा? ईद तो नहीं लगता है मुझे जी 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 जी। चलिए क्लास स्टार्ट किया जाए। ओके बेटा, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कहाँ तक पढ़े थे हम लोग। जो है कल पोरीफेरा तक पढ़े थे, पोरीफेरा की सारी बातें किए थे, ठीक है, नाइडेरिया की सारी बातें किए थे, ठीक है। आज हम लोग चल रहे हैं संघ टीनोफोर, ठीक है, संघ टीनोफोर, ओके जी, संघ टीनोफोर। चलो बेटा आ जाओ। देखिए एक एक संघ के बारे में आपको समझना होगा और जिसका वन शॉट वीडियो जब आएगा, वन शॉट वीडियो जब आएगा तो आप लोग इसको पूरी तरीके से फिर से पढ़ना, ओके। वन शॉट में पूरा का पूरा रहेगा ए टू जेड। हाँ, अभी हम लोग देखिए समझते हुए बेसिक बातें चलते जानते हुए चलते हैं, ओके। आज ईद नहीं है क्या? आज ईद नहीं है बेटा, आज बकरीद है, ठीक है। <laughs> ईद अलग होता है, बकरीद अलग होता है, ओके। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आप जाएंगे एनसीईआरटी 50 नंबर पेज और आपको एक मिलेगा संघ टीनोफोर। क्या मिलेगा बेटा? टीनोफोर, ओके। तो टीनोफोर पर आएंगे, संघ टीनोफोर पर हम लोग पढ़ेंगे। और इसमें देखिए टीनोफोर के सदस्य कौन से होते हैं और इनका शरीर कैसे बना होता है। जैसे मैंने शुरुआत में बताया था बेटा कि हम किसी भी जंतु को जब पढ़ते हैं समझते हैं तो उसकी कुछ बातों को याद रखते हैं।
उसकी संरचनाओं को याद रखते हैं कैसे, बात समझिए। हमने कहा कि उनका शरीर कैसे बने, मतलब शरीर कैसे बना है, तो हमने कहा कोशिकीय स्तर का भी बन सकता है, ऊतक स्तर का बन सकता है, अंग तंत्र का भी बन सकता है। मेरे भाई पहले बात सुनिए, जैसे मैंने हम लोग पोरीफेरा पढ़े, जैसे हम लोगों के शरीर में बहुत सारे आर्गन है, ठीक है। पोरीफेरा में हम लोग पढ़े कि उनमें सिर्फ सेलों का समूह है और पूरे सेलों का समूह सारा काम करता है ना। काम करने का मतलब बेटा ये कि खाना खाता है, ठीक है, भोजन ग्रहण करता है, उत्सर्जन करता है, श्वसन करता है, और दूसरी बात जनन भी करता है। तो देखिए अगर मैं कहूँ कि छोटे, एक छोटे जीव से, छोटे एनिमल्स से लेकर के बड़े एनिमल तक की हम लोग तुलना करें तो सभी में क्या होता है, तो सबसे पहले बात थी भैया उसमें क्या होता है कि वो पोषण करता है, यानी पोषण लेता है, भोजन लेता है, किस माध्यम से लेता है, अलग अलग उसका माध्यम, अलग अलग उसकी संरचना होती है। दूसरी बात करें कि उसकी कोशिकीय स्तर कैसे, किससे बना है, कौन कौन अंगों से मिलकर के बना होता है। तो हम लोग एकदम लो लेवल से चल रहे हैं और हाई लेवल तक पहुंचेंगे, ठीक है ना। अभी हम लोग लो से लेकर के हाई लेवल तक पहुंचेंगे, तो इस, इस बात को मेरी गौर से सुनिए। सुनना क्या है कि आपको बस समझना होगा कि हम लोग पोरीफेरा में कोशिकी सिर्फ कोशिकाओं का समूह, ठीक है, कोशिकाओं का समूह उस, उसका बॉडी बना लेते हैं जैसे स्पंज का, और उसी कोशिकाओं का समूह में कोशिकाएं अंतराकोशिकी जो होती पाचन कर लेती हैं, और उसी में से कोशिकाएं क्या करते हैं उत्सर्जन कर लेती हैं। अगर दूसरी बात करें, ठीक है, अगर हम नाइडेरिया की बात करें तो नाइडेरिया में हमको ये समझ में आया कि इनके अंदर दो कोरकी हुआ है, यानी दो, एक बाहरी एक अंतर दिया, दो लेयर बनी, समझ, दो लेयर, दो कोरकी हुआ, और बीच में एक जो है नाल बनी, बीच में नाल बनी, और उसी में हाइपोस्टोम, ऊपर हाइपोस्टोम था, और खाना खाया उसी मुख हाइपोस्टोम से, और उसी से पाचन करके निकाल दिया, अर्ध पाचन हुआ, इसे कहते हैं अपूर्ण पाचन, ठीक है। तो बहुत सारे अंग नहीं बन रहे हैं। जैसे मैं कहूं, मैं अगर ये बात करूं, ये मान लो कागज है, इसको देखना ध्यान से बेटा, ये कागज पे मैं ऐसे कर दूं कि ऐसे ये एक गोला कर देता हूं ना, जब इसको मैं ऐसे बेटा गोला कर देता हूं तो इसके अंदर देखिए ये जगह बन गई, एक कैविटी बन गई है ना, सिर्फ एक कैविटी है, और ऐसे नीचे से ऐसे बंद कर दूं, ठीक है, और ऐसे सिंपल, एकदम सिंपल, यानी ये जो है, ये जो लेयर है, ये दुई कोर की है, यानी अंदर की अलग बाहर की अलग है, ठीक है, अंदर की अलग होती है बाहर की अलग होती है, और ये बीच में एक छिद्र है, एक गुहा बन रही है कि एक मतलब कि ये कैनाल सिस्टम बन रहा है, इसी में भोजन का अंदर जाता है, पचता है, फिर निकल जाता है, एकदम सिंपल। अब देखिए अगर मैं कह दूं इसी के अंदर पेन डाल दूं, ये एक अलग अंग हो गया, और बहुत सारे अंग इसके अंदर चले जाते तो बहुत सारे अंग हो जाएंगे। लेकिन अभी अभी नाइडेरिया में एकदम सिंपल बात बताई गई, ठीक है ना, एकदम सिंपल सी बात। अब हम लोग चलते हैं टीनोफोरा में। टीनोफोरा के हम लोग सदस्यों में जो संरचना है उसको देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आइए, टीनोफोरा के सदस्यों में एक बात कहा गया, क्या बात है ध्यान से समझिए। इसमें एक बात कही गई कि टीनोफोर को समानता, समानता समुद्री अखरोट कहते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पे आपको हमेशा याद रखना है, टीनोफोर को समुद्री अखरोट कहते हैं। क्या कहते हैं? समुद्री अखरोट। ओके ओके, खुशी तुमको मैं बहुत मारूंगा, ये बात समझ लेना। कह रहे सर इसमें हम नमकीन खाते हैं, क्यों? इसको मैं एग्जाम्पल समझा रहा था, नमकीन नमकीन खाने लगी है। हाँ क्यों? नमकीन खा लो, चूरन खा लो। भूमिका कह रहे आपको पूरा नाम क्या है? आधार कार्ड भिजवा देंगे बेटा, किसी दिन स्कैन करके ऐसे दिखा देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। ओके चलिए, हाँ तो यहाँ पे देखिए एक बात, एक question number one, question number one भैया रे, एक क्वेश्चन बना, समुद्री अखरोट किसे कहते हैं? तो आप कहें तीनों संघ टीनोफोर के सदस्यों को समुद्री अखरोट कहते हैं। अभी मैं लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, एक एक नोट, नोट करते रहना, ठीक है ना। देखता हूं कितन, किसका किसका दिमाग चल रहा है। ओके हाँ, सभी क्लास आने वाली है बेटा, सभी क्लास पांच पांच दिनों की आने वाली है, ठीक है। सभी क्लास पांच पांच दिनों की आने वाली है, आप परेशान न होइए। अंजू पाल, ठीक है बेटा, परेशान मत हो बेटू, सभी क्लास पांच पांच दिनों की आएगी, आप परेशान न होइए। बहुत जल्दी अनाउंस होगा कल या परसों तक में, ठीक है, बहुत जल्दी, ठीक। चलो आगे देखिए, समुद्री अखरोट कहते हैं, ठीक, ओके सोनी, सोनी। चलिए आगे देखिए, कह रहा है इनका कंकाल जैली, इनका कंकाल जो होती जैली कहलाती है। क्या कहलाती? जैली। चलो ये बात हुई। अब दूसरे पॉइंट पर आते हैं, तो हमको पहले पॉइंट में एक क्वेश्चन मिला। क्वेश्चन क्या है बेटा? क्वेश्चन में ये गया कि समुद्री अखरोट किसे कहते हैं, तो आप कहते हैं संघ टीनोफोरा के सदस्यों के समुद्री अखरोट कहते हैं। ओके चलिए दूसरा आते हैं, ये सभी समुद्रवासी आरी समिति के होते हैं। बेटा यहां देखें, मैंने आपको आरी समिति बताई, ये समुद्रवासी होते हैं, संघ टीनोफोर के सदस्य क्या होते हैं? समुद्रवासी होते हैं और आरी समिति के होते हैं। समझ रहे ना? आरी समिति का मतलब ये होता है बेटा कि हम इसको क्या करते हैं, दो भागों में बांट सकते हैं, ठीक है ना, दो बराबर भागों में बांट सकते हैं, उसे कहते हैं आरी समिति। अगर दो बराबर दाएं और बाएं में बांट सकते हो तो उसे हम लोग कहते हैं द्विपार्श्व समिति। ओके, ये बात आपको बताया भी था, ठीक है। जैली माने जेल होता है बेटा, जैली कंकाल जेली, ठीक है। तो कह रहा है ये दुई कोरकी जीव होते हैं। दुई कोरकी मैंने आपको बताया कि बेटा जैसे ये एक संरचना मान लो और दूसरा ये बेटा मान लो ये, तो ये हो गया दो लेयर है ना, तो ऊपर नीचे इसमें दो, तो कहता है दुई कोरकी होता है। एक देखो इसमें अलग अलग कलर है, तो इसका कहता है दुई कोरकी होता है। बात समझ में आ रही ना? ओके, बोलो जल्दी से। इनका शरीर दुई कोरकी होता है, दुई कोरकी मतलब दो लेयर की बना है। इसमें ऊतक श्रेणी का शरीर संगठन होता है, मतलब कि बहुत सारे कोशिकाएं देखो, जैसे मैं ऐसे कह, कह दूं ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, ऐसे कह दूं, देखो ध्यान से, ये बहुत सारे ये सेल है और सेल मिला करके एक जो है संरचना बना ली, इसे ऊतक कहते हैं। तो ये ऊतक कह रहा है इसमें ऊतक श्रेणी का शरीर होता है, यानी ऊतकों से मिलकर के बना होती है, ठीक है ना। अगला, शरीर में आठ बाह्य पच्छाभी कंकत पट्टियां होती हैं, मतलब कि शरीर में उसके क्या होते हैं, पट्टियां पाई जाती हैं, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। इसमें बताया गया इनके शरीर के ऊपर बाह्य, बाह्य माने बाहर की ओर आठ कंकत पट्टियां होती जो चलन में सहायता करती हैं, जो क्या करती हैं, लोकोमोशन, लोकोमोशन, ओके, लोकोमोशन मतलब गमन, ठीक है। लोकोमोशन में सहायता करती है। लोकोमोशन मतलब वन प्लेस से अदर प्लेस जाना क्या होता है, गमन होता है। जब कोई जीव एक स्थान से दूसरे स्थान जाता है तो उसे हम लोग गमन कहते हैं या लोकोमोशन। लोको माने स्थान, मोशन माने चेंज करना या स्थान चेंज करना। तो का, का किसके द्वारा जाती है, पच्छाभी कंकत पट्टियों के द्वारा, ठीक है। लोकोमोशन करने के लिए इनमें पैर नहीं होता है, तो इसमें क्या होता है, पच्छाभी कंकत पट्टियां होती है। ओके, चलिए सर, कंका, कंकाल जेली का काम क्या है? कंकाल जेली मतलब उसकी सुरक्षा प्रदान करना बेटा, ठीक है। चलो फिर देखिए इसमें कह रहा पाचन अंतःकोशिकीय और अंतःकोशिकीय दोनों प्रकार का होता है। अंतःकोशिकीय माने ये देखो, अंतःकोशिकीय माने सेल के अंदर कुछ डाइजेस्ट करना, भोजन को लेकर के सेल के अंदर पचाना होता है। और अंतःकोशिका, अंतःकोशिक मतलब ये होता है कि बहुत सारे सेलों के बीच में यहाँ पे भोजन पचना, ठीक है ना, यहाँ पे भोजन पचना एक एक जगह पे पचना, तो इसे कहते हैं अंतःकोशिकीय और अंतःकोशिकीय। ओके, तो कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर भोजन पकना कहता है अंतःकोशिकीय, और अंतःकोशिकीय माने यहाँ पर, यानी ये सेलों समूह एक जगह हो, एक जगह हो, ठीक है, गुहा बने उसके अंदर ये भोजन का पाचन हो, तो इसे कहते हैं अंतःकोशिकीय। चलो, जो संदीप्त वाले होते नहीं, प्रकाश को उत्सर्जन करने वाले टीनोफोर के सदस्य होते हैं। मतलब कि ये जो टीनोफोर के सदस्य हैं, अगर समुद्र में कभी देखे होंगे, ठीक है, समुद्र में देखे होंगे तो कभी ऐसा दिखाई दे कि समुद्र में लाइट जल रही है, ठीक है, पानी में कुछ लाइट जल रही है, ठीक है ना, जैसे जुगनू होता है, है ना, जुगनू में लाइट वाइट नहीं लगी होती है, तो ये क्या करता है, पानी में ये लाइट प्रदीप्त यानी कि लाइट, लाइट को उत्सर्जन करते हैं। ऐसा लगता है कि इसके अंदर कुछ लाइट लगी है, पानी के अंदर लाइट जहां जहां जाते हैं जलते हुए चले जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, जीव संदीप्त माने मतलब लाइट उत्सर्जन करने वाले, ठीक है, प्रकाश उत्सर्जन करने वाले प्राणी होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी में जब पढ़ेंगे आगे तो आपको समझ में आएगा कि ये कौन से प्राणी हैं। ओके, और पूछता है कि किस संघ के सदस्यों के पास क्या होता है, जीव संदीप्त होते नहीं, प्रकाश उत्पन्न करने की क्षमता होती है, तो आपको पता चलना चाहिए वो संघ टीनोफोर के होते हैं, ठीक है ना। अच्छा कह रहे सर समुद्र नहीं देखा अभी तक, बेटे चले जाओ समुद्र देख लो, चाहे जिधर चले जाओ। कितने दुर्भाग्य है तुम लोगों का कि भारत के चार तीन ओर समुद्र से ही घिरा है, ठीक है, जिसे हम लोग प्रायद्वीपीय भारत के नाम से जानते हैं, ठीक है। द्वीप, कोई द्वीप होता है तो जी ऐसा जमीन का खंड जहाँ चारों तरफ पानी होता है यानी समुद्र होता है, उसे द्वीप कहते हैं। अगर जब किसी, किसी भूखंड के तीन ओर पानी होता है उसे प्रायद्वीप कहते हैं। तो भारत हमारा प्रायद्वीपीय है। आप चले जाइए, चाहे जिधर चले जाइए, इधर जाएंगे बंगाल की खाड़ी जाएंगे, ठीक है, और दक्षिण भारत जाएंगे, हिंद महासागर, अरब सागर, कितना है भैया बेटू, अभी से निकल लो, चले जाओ, पहुंच जाओगे, ठीक है।
उड़ीसा की तरफ चले जाइए, चाहे मुंबई तरफ, गोवा है ना, चाहे जिधर गुजरात चले जाइए, हर जगह चले जाओ बेटा, मिल जाएगा, तुरंत समुद्र मिल जाएगा, चाहे जिधर घूम लो। ओके चलो आगे चलें। अच्छा खुद कमाओगे तो जाएगी जाओगे। ओके चलो देखो एक बात बताएं, घूमने वालों के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं है। आज इंग्लिश इसने नहीं चली है कि सारे सराज बकरीद मना रहे हैं, ठीक है ना। बस करो बस करो बस, तुम कितनी बार लिखोगे, हो गया। मैं अनपढ़ थोड़ी हूँ बेटा कि मुझे नहीं दिखाई देगा, इतने बार लिख रहे हो, ठीक है। चलिए अब बस करो, हाँ आगे बढ़े, आगे बढ़ते बेटा, तुम लोग क्वेश्चन खत्म हो गया तो आगे बढ़ते हैं, क्यों आगे बढ़ जाते हैं। याद देखिए बेटा, तो प्रकाश उत्सर्जन करने वाले प्राणी टीनोफोर, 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 समझ रहे, समझ रहे हैं। समुद्री अखरोट किसे कहते हैं, तो टीनोफोर। और भैया प्रकाश उत्सर्जन करने वाले समुद्र में तो टीनोफोर के सदस्य, समझ रहे हो। ये बात आप जो एकदम एकदम आपको नहीं लगे ना उसको याद करो, ठीक है। जो नहीं लगे एकदम उसको याद करना है। चलो कह रहा नर और मादा अलग नहीं होते हैं, मतलब नर और मादा एक ही बॉडी में होते हैं। जैसे जैसे तो बताओ केचुआ, केचुआ देखे हो ना जिंदगी में कभी? केचुआ देखो, समुद्र तो नहीं देखो। चलो केचुआ देखो बेटा, केचुआ, केचुआ के शरीर में नर और मादा दोनों भाग जुड़ा होता है। ओके चलो तो देखिए कह रहे नर और मादा अलग नहीं होते हैं, या केवल क्या करता है जनन में केवल लैंगिक जनन कहते हैं, यानी गैमिट बनता है। क्या गैमिट, लैंगिक जनन करते हैं, ठीक है। चलो कह रहा निषेचन बाह्य होता है बेटा, निषेचन बाह्य होता है। क्या होता है? निषेचन बाह्य होता है। दो निषेचन होता है बेटा, एक आंतरिक निषेचन होता है, एक बाह्य। जब भैया, ए भैया सुना तो हमार बात, हमार बात सुना। जैसे इनके शरीर का देखो, ये शरीर है, ठीक है ना, ये इनका शरीर है, यहाँ पे देख लो टीनो प्लाना, टीनो प्लाना का डायग्राम है, देख सकते हैं इधर। टीनो प्लाना पे आ जाओ तो कहता है इसके शरीर में नर और मादा दोनों भाग होता है। हाँ तो एक भाग मान लो नर है यहाँ पे, तो ये गैमिट छोड़ देगा बेटा, गैमिट छोड़ देगा, ये गैमिट आ जाएगा, और ये मादा भाग है तो ये भी गैमिट छोड़ देगा, समझो ना।
समझो। अब ये गैमिट क्या होगा, पानी में आकर के, पानी में आकर के यहाँ पे फ्यूज हो जाएगा, यानी जुड़ जाएगा। जब दोनों जुड़ जाएगा, गैमिट गैमिट फ्यूजन, उसे निषेचन कहते हैं, ठीक है। कौन क्या कहते हैं बेटा, फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है ना, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, फर्टिलाइजेशन कहते हैं। और जब गैमिट फ्यूज होता है तो उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं, या क्या कहते हैं, लैंगिक जनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या तो लैंगिक जनन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, समझो। अब कह रहा है ये शरीर के बाहर होते हैं। सोनी कह रहे हैं कि सर जो है केचुआ एकदम सांप के बच्चे की तरह होता है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, पागल हो तुम, ठीक है ना, मैं नहीं मान सकता। केचुआ में हड्डी उड्डी होती नहीं है, बताओ, उसके अंदर जो होता है अंता कंकाल नहीं होता है, तुम झूठ बोल रही हो। जबकि सर्प में हड्डी होती है, क्यों तुम झूठ बोलती हो सोनी, है ना। चलो यहाँ पे आ जाओ बेटा। तो फर्टिलाइजेशन हुआ और कौन सा हुआ, बाह्य निषेचन, क्योंकि शरीर के अंदर नहीं होते, दोनों बाहर पानी में छोड़ देते, दोनों जुड़ जाते, इसलिए इसे कहते हैं, क्या कहते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बाह्य निषेचन होता है। जैसे कहा निषेचन बाह्य होता है अथवा अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है जिसमें लार्वा अवस्था नहीं होती है। जैसे यहाँ पे दो एग्जाम्पल है, प्लूरोब्रिया, प्लूरोब्रिका और एक होता है टीनोप्लाना, ठीक है ना। ये है टीनोप्लाना का डायग्राम। ओके बेटा, चलिए इसमें देखिए ये पट्टियां होती हैं, आठ पट्टियां होती हैं, इसी द्वारा ये चलता है, लोकोमोशन करता है, ठीक है, ओके। अब देखो, ओ, एक बच्चा लिख रहा है कि केचुआ एक कोशिकीय जीव है, इनको समझा लो, एक कोशिकीय जीव है इतना बड़ा सा, हाँ क्यों बच्चा लवलेश पाल। कुछ बच्चे जो है आंसर सही दे करके जाने जाते हैं, कुछ गड़बड़ घोटाला करके जाने जाते हैं। सोनी कह रहे सांप में हड्डी नहीं होती शायद, तुम लड़की पिट जाओगी, ठीक है ना। सांप में हड्डी नहीं होता है, सरीसृप प्राणी होता है, कार्डेटा वाले कार्डेटा आते हैं, क्यों अभी ध्यान से सुनो बेटा, सुन लो, तुम लोग कसम से इस तरह नहीं समझ पाओगे, मुझे पता है। सुनो, अभी हम लोग जानते हैं ऐसे प्राणी पढ़ रहे हैं जिनमें बहुत सारे सेलों का समूह है, हड्डी उड्डी का कोई मैटर नहीं है, समझो कि नहीं। बाह्य कंकाल होता है, हड्डी उड्डी यहाँ पे कुछ नहीं पाई जाती, न इनमें पाई जाती न इनमें किसी में नहीं पाई जाती। अभी हम लोग आगे स्थिति बढ़ते बढ़ते जब कार्डेटा में जाएंगे बेटा, तो कार्डेटा के आगे आपको हड्डी उड्डी मिलेगी। अब इनमें हड्डी गुड्डी किसी में नहीं है ना, हड्डी उड्डी की बात ना करो, ठीक है। यहाँ पे हड्डी वाली बात नहीं होगी, इसमें किसी में नहीं पाया जाता, इसमें बहुत सिंपल प्राणी होते हैं, मैं उसकी बात करता हूँ, ठीक है। चलो तुम लोगों के लिए एक वन शॉट वीडियो ला के दे दूंगा, ठीक है ना, ठीक है, तब आपको समझ में आ जाएगा बेटा, एकदम आपकी लैंग्वेज से, एकदम आपके लैंग्वेज से पूरा आपको किस, किस बेस से आप देखते हैं, वही तो बतिया मैं नहीं समझ पा रहा हूँ ना, कि जो बुक के भाषा अगर पढ़ाओ तो तुम लोग बात नहीं समझ में आती है। अब यहाँ पे नहीं लिखा कि हड्डी नहीं पाया जाता बेटा, ये बहुत सिंपल प्राणी में चिल्ला चिल्ला कह रहा हूँ। अरे भैया अभी हम लोग कोशिका देखें ना, कोशिका अगर हम अपने शरीर से देखो, अपने शरीर से हड्डी निकाल दे, हमारा शरीर क्या हो जाएगा, गिर जाएगा, इतना हो जाएगा, है ना। ये शरीर का आ, आ, ढांचा बनाए रखा है कि नहीं बनाए रखा है, तुम बताओ। लड़ो ना सोनी, और कौन थी ये लड़की, आईपीएस सोनी, सोनी नाम को बनाई है, लेकिन ये सारा दिन ये लड़का मुझे लगता है सारा दिन ऐसे ऐसे आईडी बना देते हैं कि इनको पहचानना मुश्किल हो जाता है, ठीक है ना। तुम लोग एकदम पता नहीं, बात समझो बेटा, हम लोग, मैं कैसे बताऊं मेरे भाई, कैसे बताऊं। मैंने कहा सेल होती है, सेल, सेल में हड्डी उड्डी होती है क्या बेटा? उसके बाद हम लोग सेल के पढ़े, फिर ऊतक पढ़े। अभी मैंने हड्डी गुड्डी की बात ही नहीं की, ठीक है, मैंने सिर्फ संरचना की बात की कि ऐसे ऐसे प्राणी होते हैं, ओके, ठीक है। तुम सब लोग आपस में लड़ोगे, आपस में मत लड़ो बेटा। तुम, तुम लोगों को जो मन में हो ना, जानते हो कसम से। अच्छा एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ तुम लोग, इतनी बड़ी दुनिया है, इतनी बड़ी दुनिया में इतने बहुत सारे लोग हैं, भांति भांति के लोग हैं, अलग अलग तरीके के लोग हैं, है ना। आप कभी उन सारे लोगों से, ए, कभी लड़ने की कोशिश करें, आप पागल हो जाएंगे यार। जो, जो बोल रहा है बोलने दो, आपको क्या पढ़ना है उसके बारे में समझो ना।
ये सोच कर मत पढ़ो कि बेटा हमें पास होना है, ये सोच के पढ़ो कम से कम दुनिया जानना है यार, किस हिसाब के तुम लोग हो। तुम ये क्यों पढ़ते हो कि हमें पास होना है? तुम्हें ये ऐसे नहीं करना है, तुम्हें ये करना है कि हमें जानना है दुनिया के बारे में। क्या बताओ, भैंस, जानवर, कुत्ता, गधा, कोई भी दुनिया का कोई भी प्राणी किसी प्राणियों के बारे में जानता है क्या? नहीं जानता भाई। वो सिर्फ अपने भोजन की पूर्ति जानता है। शेर के पास चले जाओ, तुम गिड़गिड़ा करके रोने लगो, नहीं मेरे पांच बच्चे हैं, दो बच्चे सब भूखन मर रहे हैं, मेरे ऊपर दया करो, खा जाएगा। हर एक जीवधारी सिर्फ भोजन के लिए डिपेंड है, एक दूसरे को खा के जीता है। लेकिन मनुष्य ऐसा है जिसमें तार्किक क्वेश्चन है, तर्क है, समझता है, हर बात को समझता है, समझ रहे हैं ना, हर बात को समझता है, वो बोलता है, समझता है। तो क्यों ऐसे मतलब जानवर बन रहे हो? ठीक है, क्यों जानवर बन रहे हो? अरे दुनिया में आए तो कम से कम आप दुनिया को देख तो लीजिए, आप जान तो जाइए कि ऐसे प्राणी हैं। बताओ, ऐसे प्राणी होते हैं, क्या क्या करते हैं, कैसे कैसे होते हैं, ठीक है। ठीक है, पता नहीं कैसे के लोग यार, मेरे भाई कसम से लोग अपने शहरों में पैदा होते हैं, अपने शहरों में ही मर जाते हैं, वो अपने शहर से बाहर नहीं जा पाते हैं। लेकिन एजुकेशन, शिक्षा एक ऐसा विस्फोटक यंत्र है जहां पूरी दुनिया को दिखा सकते हो। कैसे बात करते हो यार आप लोग, शिक्षा का महत्व समझते हो? सारी दुनिया से परे होना, सारे बंधनों से मुक्त होना। आप कैसे कैसे बात करते हैं, पढ़ते समय पता नहीं कि क्या करते रहते हो। ठीक है, आपस में आप लोग लड़ते, पढ़ने का मन नहीं लगता। मेरे भाई मैं आपको समझा कर रहा हूँ, आप अपने दिमाग को खोलो बेटा, ऐसे तुम लोग दिमाग नहीं खोल पाते हैं, उसी में लड़ रहे हो आपस में। तो एक बात समझ लो, ठीक है, एक बात आप समझ लो, अगर दुनिया जानना है ना, थोड़ा सा पढ़ाई करने की कोशिश करो, नहीं तो बस बस जीवन भर यही समझ जाओगे कि ये आस पास अगल बगल बस हो गया। दुनिया कितनी बड़ी, अभी एक बच्चे ने कहा समुद्र नहीं देखे, सोचो आप समुद्र नहीं देखे, अभी समुद्र क्या है, हम्म, कितनी बड़ी बात।
अब देखिए इनका सर बिल्कुल विलन जैसे दिखते हो। अरे होता है बेटा, अगर सही बताओ तो विलन बन जाओ। तुमको पीटा हूं कहा कभी मैं? हाँ देख लो क्या है, आज का युग नहीं है, कलयुग है। अगर किसी को सही बताओ तो कोई मतलब नहीं। चलो आगे चलते हैं बेटा, ठीक है। दूसरे में चलते हैं 4.24 संघ प्लेटीहेलमिन्थीस। मेरी बात समझना, प्लेटीहेलमिन्थीस का मतलब कि ऐसे प्राणी जो चपटे कृमि होते हैं, फीता के जैसे होते हैं, रिबन जैसे होते हैं। कैसे होते हैं? फीता या रिबन जैसे होते हैं। ये प्राणी में हड्डी गुड्डी नहीं होती है, समझ लो पूरे, समझ रहे? इसमें पैर और नहीं होते, हाथ होत नहीं होते हैं, समझ रहे ना। और ना कि इसमें तंत्रिकाएं ब्रेन व्रेन अभी पाई जाती, कुछ नहीं पाया जाता। इनके शरीर होता है कैसे कैसे होता है, कोशिका का बना है कि अंगों का बना है, कौन सा अंग मैं अभी जस्ट बताता हूं, समझ लेना। ओके, बात समझिए। पांच दिन क्लास चलेगी, चलेगी मेरे भाई, थोड़ा धैर्य रखो, चलेगी, कल परसों चल जाएगी। हाँ, तो रिबन टाइप होता है, चपटे होते हैं बेटा, चपटे। अब इसमें एक एक बात समझिएगा, जहां पे आपको डाउट लगे ना कि आंख होती है ना आंख होती है, अभी आंख नाक भी नहीं हुई उनमें, सुन सुना ना, वो प्राणी है, वो सब प्राणी है, टीनोफोर पोरीफेरा सब जंतु है, लेकिन आंख नाक नहीं है मेरे भाई, दांत होत नहीं है उनके पास, तो लो चबा लो, ठीक है ना, वो चबाने वाला चीज नहीं है। हम लोग जैसे चबा लेते हैं, हम भी प्राणी वो भी प्राणी, अलग इसी को तो अलग करता है, इसी के लोग हम लोग तो पढ़ते हैं कि ये इसमें क्या क्या है भैया, इसमें क्या, कितनी बड़ी बात है। अरे भैया कब समझोगे मेरे भाई, जब समय बर्बाद कर दोगे, जब समय बर्बाद कर दोगे तब समझोगे। एक अपने माइंड को खोलो भाई, आप पढ़ा रहा हूं, आप बोलो, अपने माइंड खोलो और बोलो कि सर इसका मतलब क्या, मैं आपको बताऊंगा कि इसमें हड्डी होती, दांत होता है कि नहीं होता, ये दिमाग लगाओ ना। सुमित पांडे, हाँ बेटा चलेगी क्लास, चलेगी पांच दिन कंटिन्यू, ठीक है। चलो यहां पर देखो, कह रहा है कि इस संघ के प्राणी को पृष्ठधर रूप में चपटे होते हैं, मतलब कि ऐसे चपटे होते हैं, रिबन जैसे होते हैं, इसलिए इसे समानता चपटे क्रीम कहा जाता है। चपटे क्रीम किसे कहा जाता है? प्लेटीहेलमिन्थीस। क्या बेटा? प्लेटीहेलमिन्थीस, प्लेटीहेलमिन्थीस, प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के प्राणियों को चपटे कृमि कहा जाता है। इस बात पे फोकस करते हैं, चपटे कृमि कहा जाता है। दूसरी बात, इस समूह के अधिकांश प्राणी मनुष्य और अन्य परजीवी के रूप में उन्हें थे। कहता है मनुष्य, इन समूह के प्राणी मनुष्य तथा अन्य सुअर उअर की बात करते हैं, मनुष्य और सुअर के आंतों में पाए जाते हैं। कह रहा है कि अंतः परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। किसमें? अंतः परजीवी, मतलब हम लोगों के आंत में ये पाए जाते हैं। कौन? ये चपटे कृमि वाले, समझो, चपटे कृमि वाले आंतों में पाए जाते हैं। एग्जाम्पल में अगर बता दूं, जैसे जो भैंस होती है ना, भैंस के जो बच्चा होता है ना, उसके पेट में कभी कभी कीड़े पड़ जाते हैं, नाम सुने होंगे अगर कभी देखे हों, कीड़े पड़ जाते हैं तो कीड़े उनके पेट से निकलते हैं, यही सब सदस्य होते हैं इनके, ठीक है। अगर जानते हैं तो ठीक है, नहीं जानते तो कोई बात नहीं। कृमि मतलब होता है चपटा बेटा, ठीक है, फीते कृमि, ओके, चपटा जीव, ओके। अनुभव गुप्ता क्या है बेटा, तो कहें मेरा नाम ले लो मैं अमर हो जाऊंगा। <laughs> चलो कोई बात नहीं, मैं नाम ले लिया, तुम खुश हो जाओ बेटू। कह रहा इस समूह के अधिकांश प्राणी कहां पे? मनुष्य के आंतों पे और अन्य जानवरों के आंतों में अंतः परजीवी के रूप में, अंतः परजीवी के रूप में पाए जाते हैं बेटा। फिर देखिए चपटे कृमि द्विपार समिति होता है, द्विपार समिति मतलब बेटा इनका भी शरीर दुई, द्विपार समिति नहीं, दो लेयरों से मिलकर के बना होता है और त्रिकोणकी होता है। क्या होता है बेटा? त्रिकोणकी, तीन लेयर होता है। द्विपार समिति त्रिकोणकी तथा प्रागुही वाले होते हैं। क्या होते हैं? अप्रागुही वाले होते हैं। फिर कहता है इसमें अंग स्तर का शरीर संगठन होता है। मतलब बेटा यहां पे देखो, अभी तक ऊतक बन रहा था, अब अंग स्तर बन रहा है, हड्डी उड्डी नहीं है। फिर भाई बता दे, हड्डी नहीं है, हड्डी मैंने बात नहीं किया। अंग स्तर में छोटे छोटे कोई अंग बनेगा, समझ रहे ना, छोटे छोटे कोई अंगों का निर्माण होगा। और कह रहा परजीवी प्राणी में अंक, अंकुश तथा चूसक पाए जाते हैं। चूसक देखो अंग बना, चूसक, साइकर की बात करते हैं। कह रहा साइकर पाया जाता है, चूसक पाया जाता है। अब ये क्या करते हैं, जैसे ये हमारे शरीर है ना, उसको चूसक इसमें जाएगा, ऐसे ये घुसेड़ देगा नीडल के माध्यम से और उसमें खाना लेता रहेगा, खींचता रहेगा, है ना, अंतःपरजीवी है। तो क्या क्या चूसक साइकर पाए जाते हैं। ओके चलिए, कुछ चपटे कृमि खाद्य पदार्थों को परपोषी से सीधे अपने शरीर की सतह पर अवशोषित करते हैं। परपोषी देखो, खाद्य पदार्थ को मैंने कहा वो खाना उन्हें नहीं खाते, कहता कुछ क्या होता है साइकर का काम, चूसक से घुसेड़ देते अपना और परपोषी, परपोषी से सीधे अपने शरीर में अवशोषण करते। जब हम लोग खाना खाते हैं वो सीधे सेलों के द्वारा ऐसे खींच लेते हैं, ठीक है। इसमें ज्वाला कोशिका, ये क्वेश्चन आया ज्वाला कोशिका किसमें पाई जाती है, तो प्लेटीहेल्मिन्थीस के सदस्यों में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती है। तो ये बताया, हाँ साइकर बेटा, चूसक मतलब साइकर होता है, साइकर, ठीक है। तो ज्वाला कोशिकाएं परासरण नियंत्रण और उत्सर्जन का काम करती है। ज्वाला कोशिका क्या करती है, उत्सर्जन का। अब मेरी बात सुनो बेटा, उत्सर्जन मतलब कि देखो कि आवश्यकता हुई, आवश्यकता जैसे मान लो इसमें ये चूसक है, ये चूस लिया भोजन को, अब इसमें जो है ये बाहर, ये जो वेस्ट, वेस्ट मटेरियल आया, जो हानिकारक पदार्थ बना इनके शरीर में, अब वो बाहर नहीं निकल रहा है इन्हीं के मुंह से, तो कुछ सेल ले करके इनको बाहर निकाल देती है, सेल सहित वो निकाल देती है, तो इसे ज्वाला कोशिका कहते हैं। क्या कहते हैं, ज्वाला कोशिका। तो धीरे धीरे अंग बनने लगेगा अब, ठीक है। चलिए आगे देखिए, नर तथा मादा अलग नहीं होते। नर तर लिखा है, निषेचन आंतरिक होता है। निषेचन क्या होता है, आंतरिक, शरीर के अंदर, न मादा के, अ, शरीर के अंदर होता है। तथा परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्था पाई जाती है। प्लानेरिया पुनरुद्भवन की असीम क्षमता, इसमें प्लानेरिया है, जिसमें प्लानेरिया है इसमें पुनरुद्भवन की अपार क्षमता, मतलब उसको छोटे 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 भागों में काट डालोगे और काट के फेंक दोगे तो उसके छोटे छोटे भाग फिर से प्लानेरिया बना लेंगे, इसे कहते हैं रीजनरेशन या पुनरुद्भवन। जैसे देखिए टीनिया फीता क्रीम फैसियोला, ये डायग्राम देखिए, ये है टीनिया, ठीक है ना, ऐसे दिखाई देता है। इनमें हड्डी गुड्डी नहीं, वो चूसक होता है और ये खंडों में धीरे धीरे ऐसे देखो बेटे, ये फैसियोला है भैया, फैसियोला, ठीक है ना। ये दो डायग्राम आपके सामने है, ठीक है। जो किसमें आता है, प्लेटीहेल्मिन्थीस, चपटे होते, देखो ये भी चपटे, ये भी चपटे, ऐसे, ठीक है, चपटे कृमि वाले होते हैं। ओके, चलिए आज की क्लास इतनी रहेगी। और बेटा जब आया करो तो पूरा एनसीईआरटी की बुक सामने लेकर के बैठ जाया करो, वो एक एक बात पूछ लो आकर, जो तुम्हारे मन में आए वो पूछते रहा करो, थोड़ा जिज्ञासा से पढ़ो बेटा, किससे पढ़ोगे, जिज्ञासा से, ठीक है। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, thank you, मैं आपके लिए लाया thank you, देखो ठीक है, क्या लाया, thank you, धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। लेकिन पढ़ते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। Okay, God bless you all of you. Okay okay बेटा।